Bihar में एक बार फिर होगी झमाझम बारिश। नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। बीते कई दिनों से राजधानी patna समेत Bihar के कई जिलों के लोग उमस भरी गर्मी से परेशान नजर आ रहे हैं और इसी बीच गर्मी से राहत पाने वाली खबर मौसम विभाग की तरफ से सामने आ रही है, जहां 12 घंटे में झमाझम बारिश हो सकती है। तो आइए जानते हैं कि किन-किन जिलों में बारिश होने की संभावना है। गर्मी से लोग बेहाल हैं, ऐसे में मौसम विभाग ने राज्य के लोगों को खुश करने वाली सूचना दी है। विभाग के अनुसार उमस भरी गर्मी से पसीने से तरबतर लोगों को राहत मिलने वाली है। मौसम विभाग ने बताया कि 23 सितंबर से Bihar में मानसून के वापसी की शुरुआत होगी। वहीं विभाग के अनुसार 23 सितंबर से 27 सितंबर तक राजधानी patna समेत सूबे के अलग-अलग जिलों में बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार 26 सितंबर और 27 सितंबर को Bihar के 5 जिलों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। राजधानी patna समेत सिवान, गोपालगंज, छपरा और मोतिहारी में झमाझम बारिश हो सकती है। विभाग का कहना है कि सूबे के कुछ इलाकों में वज्रपात के साथ बारिश होगी। आईएमडी ने इस दौरान सावधान रहने की चेतावनी भी जारी की है। बता दें कि Bihar में अचानक से तापमान का पारा गिर सकता है। विभाग के मुताबिक 23 सितंबर को फिर से हल्की बारिश हो सकती है। कभी धूप निकलेगी तो कभी ठंडी हवा के झोंके आएंगे। आईएमडी के अनुसार 23 सितंबर से उत्तर Bihar के जिलों में आकाश में हल्के बादल छाए रह सकते हैं। वहीं 17 सितंबर के बाद मानसून की विदाई होने लगती है। मानसून लौट रहा है। मौसम विभाग के अनुसार आर्द्रता वाली हवाएं चलेगी। अब लोगों को हथिया नक्षत्र से कुछ उम्मीद है। माना जाता है कि हथिया नक्षत्र में बारिश होती है। मौसम विभाग के अनुसार patna में आज यानी सोमवार को भी तेज धूप से राहत मिलेगी, बादल छाए रहेंगे। आज यानी सोमवार को लोगों को उमस वाली गर्मी से निजात मिलेगी। वहीं मानसून जाने वाला है, लेकिन Bihar में जितनी बारिश होनी चाहिए वो नहीं हुई। मौसम विभाग के अनुसार 23 सितंबर से फिर बारिश का दौर शुरू हो सकता है। तो देखिए, Bihar के लोगों को उमस भरी गर्मी से अब राहत मिल सकती है, जहां मौसम विभाग ने ये जानकारी दी है कि 23 सितंबर से लेकर 27 सितंबर तक Bihar के कई जिलों में झमाझम बारिश हो सकती है। तो वहीं कई जगहों पर वज्रपात की भी आशंका जताई जा रही है। को लेकर मौसम विभाग ने चेतावनी भी जारी की है। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहे News4Nation.